बिहार पंचायत चुनाव से पहले ही बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पंचायतों के लिए कर दिया बड़ा ऐलान। सभी गांवों में लगेंगे सोलर लाइट। इधर बिहार पंचायत चुनाव के में मतगणना और जनगणना, मतगणना और तमाम चीज़ों को लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है और पहले दिन तीन सौ तिरानवे प्रत्याशियों ने नामांकन किया दाखिल और मतदाता सत्यापन को हर पंचायत में वाईफाई की सुविधा। ग्रामीण क्षेत्रों में तेज होगी पुलिस गश्ती, संवेदनशील जगहों का बनेगा मैप। इधर बिहार में आठ सौ संतानवन संतावन किलोमीटर एनएच निर्माण के लिए टेंडर इसी साल। सोशल मीडिया में फर्जी खबरों पर अदालत सख्त। सारण में बालू लदी नाव गंगा में डूबी, चौदह श्रमिक लापता। जेपी विश्वविद्यालय के पीजी पाठ्यक्रम में से नहीं हटेंगे जेपी लोहिया के विचार। बाढ़ और यास से बिहार के किसानों को 700 करोड़ की चपत। पालीगंज के तत्कालीन एसडीओ के पटना और बेतिया के ठिकानों पर छापा। पीएम से मिलकर विधानसभा अध्यक्ष ने दिया न्योता। और इधर कोरोना और बाढ़ के बावजूद जीएसटी सात प्रतिशत छलांग। नमस्कार, आप इस समय देख रहे हैं Magadh Samvaad और मैं आपके साथ हूं सुनील। Magadh Samvaad के खास कार्यक्रम सुबह सवेरे में आप तमाम व्यूअर्स का स्वागत है। सुबह सवेरे में हम खबरों को लेते हैं अखबारों के पन्नों से, अखबारों में क्या छपा है और क्या है आपके लिए काम की खबरें, तमाम खबरों पर हम रखते हैं नज़र। तो खबरों की सिलसिला शुरू करने से पहले आपसे आग्रह है कि अगर इस वीडियो को हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कर लें और यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर लेंगे, क्योंकि आपका लाइक ही हमें मेहनत का फल होता है और उत्साहवर्धन के लिए काफ़ी होता है। तो चलिए खबरों की शुरुआत सबसे पहले बिहार शिक्षा विभाग की ओर से करते हैं। बिहार शिक्षा विभाग ने गुणवत्तापूर्ण शिक्षा को लेकर एक बड़ा ऐलान, बड़ी घोषणा कर दी है, बड़ी पहल कर दी है। वह पहल जो है बिहार के वैसे शिक्षक या शिक्षिका जो बीआरपी और सीआरसी, सीआरसीसी बने हैं, यानी कि अभी वर्तमान में हैं, वह उनके लिए एक बड़ा आदेश दाखिल किया गया है, बड़ा आदेश दिया गया, कहा गया कि जितने भी सीआरसीसी हैं अपने मूल विद्यालय में वापस चले जाएं। अब इसके लिए सरकार की ओर से नई नई पहल भी की जाएगी। आपको बता दें कि सीआरसी से शिक्षकों की छुट्टी अब मूल विद्यालय में पढ़ाएंगे, यानी आपको बता दें कि उन्हें मूल पदस्थापन वाले स्कूलों में लौटकर बच्चों को पढ़ाने का कार्य में जुड़ जाना होगा।
ऐसे शिक्षकों की संख्या करीब पाँच हजार बताई जाती है। सीआरसीसी के रूप में पदस्थापित होने से ऐसे शिक्षक बच्चों को पढ़ाने के कार्य से बचे रहते थे और इस रूप में पदस्थापन को लेकर भी विभाग में यहाँ वहाँ अनुशंसाएं पहुँचती रहती है। यानी कि तीन अगस्त को गठित उच्च स्तरीय कमेटी के अनुशंसा के आलोक में सभी संकुल केंद्रीय समन्वयक यानी सीआरसीसी को तत्काल प्रभाव से अपने मूल विद्यालय अध्यापन कार्य के लिए भेजा गया है। सोलह सितंबर तक सभी सीआरसीसी प्रभार संकुल विद्यालय के प्रधानाध्यापक के, यानी कहने का मतलब है कि 16 सितंबर तक सभी वर्तमान सीआरसीसी जो हैं अपने संकुल वाले विद्यालय के प्रधानाध्यापक या प्रभारी प्रधानाध्यापक को कार्यभार देकर अपने मूल विद्यालय में लौट जाएंगे। ऐसा इसलिए किया जा रहा है कि हमेशा शिक्षा विभाग में यह कहा जा रहा था कि ऐसे शिक्षक विद्यालय से कट चुके हैं, बच्चों से दूर चले गए हैं। अब इन पर बड़ा फैसला लेते हुए शिक्षा विभाग ने यह कर दिया है कि 16 सितंबर तक सभी सीआरसीसी में प्रभारी प्रधानाध्यापक या प्रधानाध्यापक को चार्ज देकर अपने मूल विद्यालय में लौट जाएं। तो यह सरकार के लिए एक खास पहल है शिक्षा विभाग के लिए। इधर बहुत बड़ी खबर यह है कि जहां बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने नियोजित शिक्षकों को वेतन को लेकर दो दिनों में वेतन भुगतान करने का आदेश दिया, लेकिन वह भी आदेश फेल सा दिख रहा है। शिक्षकों का कहना है कि दो दिन पहले ऐलान किया गया था कि लेकिन अब तक जिलों में भी राशि नहीं पहुंच पाई है। तो आखिर दो दिनों में शिक्षकों का वेतन कैसे भुगतान होगा? आखिर कहां फॉल्ट है? सरकार को उसके बारे में जानकारी रखनी चाहिए। किस पदाधिकारी के लापरवाही के कारण शिक्षकों को ससमय वेतन नहीं मिल पाता है? आपको बता दें कि शिक्षकों को करीब चार माह से वेतन नहीं मिल पाया है। इसको लेकर दो दिन पहले ही अलॉटमेंट जारी किया गया था और मुख्यमंत्री का बयान आया था कि शिक्षकों को दो दिनों में मिलेगा वेतन, लेकिन अब तक नहीं मिल पाया है। आपको आगे की ओर हम बता दें कि बिहार में पंचायत चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो गई है। प्रथम चरण के नामांकन को लेकर उम्मीदवार जो है अपना नामांकन शुरू कर दिए हैं। और यह भी आपको बता दें कि पहले दिन पूरे बिहार में तीन सौ तिरानवे प्रत्याशियों ने अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। इससे उससे पहले बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक बड़ा ऐलान पंचायतों के लिए कर दिया है कि पंचायतों में, प्रत्येक पंचायतों में यानी बिहार के गांवों में हर घर पहुंचेगी सोलर लाइट, स्ट्रीट लाइट की रोशनी। यानी बिहार के मुख्यमंत्री ने कहा है कि गांवों में हर घर पहुंचेगी सोलर स्ट्रीट लाइट की रोशनी। तो यह बिहार के लिए बहुत बड़ी खबर है कि पंचायत चुनाव से पहले ही बिहार के मुख्यमंत्री सभी पंचायतों और गांवों को चांदनी रोशनी में, चकाचौंध की रोशनी में नहाने की प्लानिंग कर चुके हैं। यानी कि शहरों के साथ साथ अब गांव की विकास भी तेज गति से होने जा रहा है। यानी कि बिल्कुल जनप्रतिनिधियों का यह दायित्व होता है कि कहां पर सोलर लाइट लगना चाहिए, इसको ख्याल में रखते हुए मुख्य जगहों पर वैसे लाइटों का प्रबंध करना चाहिए। तो यह पंचायत चुनाव से पहले बिहार सरकार का यह बड़ा ऐलान है। अब चर्चा कर लेते हैं पंचायत चुनाव पर। पहले दिन, जैसा कि हमने बताया कि पहले दिन यानी कि कल से बीते दिन से ही पहले चरण के उम्मीदवारों के लिए नामांकन दाखिल करने की शुरुआत हो गई है, जिसमें पहला दिन तीन सौ तिरानवे प्रत्याशियों ने अपना नामांकन दाखिल किया है। राज्य निर्वाचन आयोग ने जारी किया है चुनाव का कार्यक्रम और <coughs> ऑनलाइन 26 प्रत्याशियों ने नामांकन दाखिल किया है। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीकों से नामांकन की सुविधा दी गई थी, जिसमें मात्र तीन सौ तिरानवे में मात्र 26 प्रत्याशियों ने ऑनलाइन नामांकन दाखिल किया है। आपको बता दें कि पंचायत समिति, मुखिया, वार्ड, जिला परिषद सदस्य और पंच सरपंच में पदस्थापित शामिल इनका चुनाव यहां पर हो रहा है। इस समय पहले चरण में 10 जिलों के 12 प्रखंडों में नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। 11 सितंबर तक नामांकन पत्रों की जांच 11 सितंबर तक होगी। 13 सितंबर तक नामांकन पत्र वापस लेने लिया जा सकता है। 13 सितंबर को ही सभी प्रत्याशियों को प्रतीक चिन्ह यानी कि चुनाव चिन्ह आवंटित कर दिए जाएंगे और 24 सितंबर का चुनाव होगा। 10 जिलों के इन प्रखंडों में होगा चुनाव। कहाँ कहाँ होगा इसको भी जान ले। पहले चरण में रोहतास के दावथ व संझौली प्रखंड, कैमूर के कुदरा प्रखंड, गया के बेलागंज और खिजरसराय प्रखंड, नवादा के गोविंदपुर प्रखंड, औरंगाबाद के औरंगाबाद प्रखंड, जहानाबाद के काको प्रखंड, अरवल के सोनभद्र बंसी सूरजपुर प्रखंड, मुंगेर के तारापुर प्रखंड, जमुई के सिकंदरा प्रखंड एवं बांका के धोरिया प्रखंड में चुनाव होगा 24 सितंबर को। इधर आपको बता दें, पंचायत चुनाव से ही जुड़ी खबर है कि मतदाता सत्यापन को हर पंचायत में वाईफाई की सुविधा होगी। चुनाव का लाइव टेलीकास्ट भी होगा। इस बार काफी डिजिटल टेक्निकल डिजिटल रूप में पंचायत चुनाव कराया जा रहा है, यानी कि चुनाव का लाइव टेलीकास्ट भी दिखाया जाएगा। मतदान केंद्रों पर यह सुविधा बहाल होने के बाद दूसरे चरण के लाइव टेलीकास्ट की सुविधा की भी बहाल करनी है। जिले के कुल मतदान केंद्रों के कम से कम 10 फीसदी मतदान केंद्रों से लाइव टेलीकास्ट का लक्ष्य रखा गया है। लाइव टेलीकास्ट के जरिए बूथों पर हो रही सभी गतिविधियों को जिला नियंत्रण कक्ष से मॉनिटर किया जा सकेगा। इसके लिए एजेंसी निर्धारित की जा रही है। इधर ग्रामीण क्षेत्रों में तेज होगी पुलिस गश्ती, संवेदनशील जगहों का बनेगा मैप। अब पंचायत चुनाव को लेकर ग्रामीण क्षेत्रों में पुलिस की पुलिस गश्ती तेज हो जाएगी, पुलिस की गश्ती तेज हो जाएगी और वैसे जगहों का मैप तैयार किया जा रहा है जहां पर संवेदनशील बूथ रहा हो, यानी कि पंचायत चुनाव के लेकर वाईफाई व्यवस्था हो रही है। पंचायत चुनाव के लिए राज्य के सभी पंचायत भवन के अलावा नज़दीक के कुल पैंतालीस हज़ार दो सौ पचास गाँवों में इंटरनेट के लिए वाईफाई सुविधा बहाल की जाएगी। इसके जरिए बूथों पर मतदाताओं का सत्यापन किया जाएगा। इसलिए इन सुविधा का चुनाव आयोग में आवश्यक रूप से बहाल करने का आदेश दिया है। बायोमेट्रिक मशीन भी लगाए जाएंगे, यानी कि बिल्कुल हाई टेक्नोलॉजी के तहत पंचायत चुनाव कराने की राज्य निर्वाचन आयोग की पहल है। चलिए अब अगली खबर की ओर हम चलते हैं। बाढ़ व यास से बिहार के किसानों को 700 करोड़ की चपत हुई है। मई से यास तूफान से गर्मा दलहन की खेती का चौपट कर दिया। जून में बाढ़ ने धान की फसल और गन्ने की खेती को पहुंचाया है भारी नुकसान। बिल्कुल सही बात है कि लगातार इस वर्ष कोरोना महामारी, बाढ़ और यास से किसान अस्त व्यस्त हो गए। करोड़ों की चपत हुई है, लगभग 700 करोड़ की चपत हुई है। बाढ़ और यास से नुकसान ही नुकसान हुआ है। अंतिम रिपोर्ट में राशि घट बढ़ सकती है, यानी कि किसानों को सहायता देने की पहल भी बिहार सरकार और केंद्र सरकार की ओर से है। 28 जिलों के फसल को किया गया प्रभावित। आपको यह भी बता दें कि अवैध खनन की जांच के बाद हटाए गए थे। देखिए, पालीगंज के तत्कालीन एसडीओ के पटना और बेतिया के ठिकानों पर छापेमारी किया गया है। आपको बता दें कि अवैध खनन की जांच के बाद हटाए गए थे। बिहार पुलिस सेवा के अधिकारी तनवीर अहमद जब पालीगंज एसडीओ के पद पर तैनात थे, तभी बालू के अवैध खनन को लेकर व्यापक जांच कराई गई थी। यह कलंक के खिलाफ बिहार सरकार की मुहिम है। कई पदाधिकारियों को बर्खास्त किए जा रहे हैं तो जांच बैठाए जा रहे हैं। हर तरह की कोशिश इस समय बिहार सरकार की ओर किया जा रहा है, की ओर से किया जा रहा है। दूसरी बात कि बालू खनन उत्खनन को लेकर सरकार अब सतर्क हो गई है। पाँच घंटे तक टीम ने एसडीओ का पैतृक घर खंगाला। एसडीओ साहब का पटना और बेतिया में घर जो है, उनका आवास है, वहां खंगाला गया और पाँच घंटे तक एसडीओ का जो पैतृक घर है उसको खंगाला गया। आखिर यह क्या हो रहा है बिहार में? कब समाप्त होगी घुसखोरी? कब अवैध कमाई खत्म होगी? सोचना होगा आम जनों को। पीएम से मिलकर विधानसभा अध्यक्ष ने दिया न्योता। बिहार विधानसभा के शताब्दी वर्ष समारोह में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद शामिल होंगे। महामहिम ने गुरुवार को उनसे मिलने राष्ट्रपति भवन गए। विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार चौधरी को इस उत्सव में शामिल होने को लेकर अपनी सहमति दे दी थी दे दी है। श्री सिन्हा अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलकर समारोह में आने के लिए आग्रह करेंगे। गौरतलब हो कि बिहार विधानसभा भवन 100 साल का हो गया है। 7 फरवरी 2021 को इस भवन के शताब्दी पूरी है। इसके फलस्वरूप 7 फरवरी 2020 से ही शताब्दी वर्ष का समारोह होना है। कोरोना संक्रमण के कारण इसके कई आयोजन नहीं हो पाए हैं, परंतु समापन समारोह का भव्यता से आयोजन करने की तैयारी है। उद्घाटन समारोह क्रमशः राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री को आमंत्रित करने के लिए विधानसभा अध्यक्ष दिल्ली के दौरे पर गए हैं। तो आपको बता दें कि गुरुवार सुबह ग्यारह बजे राष्ट्रपति से मुलाकात की समारोह में शामिल होने को आमंत्रण राष्ट्रपति से सहमति व्यक्त की है। अगली बड़ी खबर को हम लेते हैं। केंद्र लोगों को भूखा मारने पर उतारू है तेजस्वी। बिहार के प्रतिपक्ष के नेता हमेशा सत्ता पक्ष को निशाने पर लेते हैं, अब केंद्र को भी निशाने पर लिए कहा है कि केंद्र लोगों को भूखा मारने पर उतारू है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने महंगाई के मसले पर एनडीए सरकार पर निशाना साधा है। आरोप लगाया कि एनडीए सरकार के सौजन्य से देश में महंगाई एक भीषण समस्या बन चुकी है। डबल अगली बड़ी खबर, सारण में बालू लदी नाव गंगा में डूबी, चौदह श्रमिक लापता। जेपी विश्वविद्यालय के पीजी पाठ्यक्रम से नहीं हटेगी जेपी लोहिया के विचार। मीडिया को बुलाकर बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने किया है सब कुछ साफ। इधर कोर्ट सख्त, सोशल मीडिया में फर्जी खबरों पर अदालत अदालत जो है सख्त। मीडिया के एक वर्ग में दिखाई जाने वाली खबरों में सांप्रदायिकता के रंग। सुप्रीम कोर्ट का कहना है बिना किसी जवाबदेही के वेब पोर्टल पर सामग्री परोसी जा रही है, वे अनाप शनाप खबरें प्रसारित कर रहे हैं। ये संस्थानों के खिलाफ बहुत बुरा लिखते हैं। आम आदमी को बता तो बात तो छोड़ दीजिए, न्यायाधीशों को भी ये नहीं बकसते। ऐसे मीडिया संस्थान वीआईपी की आवाज़ सुनते हैं, सुप्रीम कोर्ट का यह कहना है। अदालत सुनवाई के लिए राजी। और आगे बता दें कि नाराजगी फेसबुक ट्विटर को भी कोर्ट ने आड़े हाथों लिया है। और टिप्पणी के खबरी फर्जी खबरों पर छींटाकशी पर कोई नियंत्रण नहीं। और इधर दुखद खबर है कि अभिनेता सिद्धार्थ शुक्ला का हार्ट अटैक से निधन, यानी कि यह बहुत बुरी खबर है सिनेमा जगत के, धारावाहिक जगत के दर्शकों दर्शकों के लिए, देश के लिए। मशहूर अभिनेता एवं बिग बॉस तेरह के विजय विजेता सिद्धार्थ शुक्ला का गुरुवार को दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। वह 40 वर्ष के थे। धारावाहिक बालिका वधू में निभाई गई उनकी भूमिका के लिए उन्हें काफ़ी लोकप्रियता मिली थी। और इधर पीएम के ब्याज दर पर, पीएफ के ब्याज दर पर टैक्स गणना तय। ट्विटर पर आया super follow flow follower picture, stem कोशिकाओं से कृत्रिम फेफड़ा बना। और बहुत काफ़ी कुछ है। बिहार में आठ सौ सत्तावन किलोमीटर एनएच निर्माण के लिए टेंडर इसी साल। विश्वविद्यालय को संशोधन का नहीं है अधिकार, शिक्षा मंत्री, बिहार के शिक्षा मंत्री का यह बयान है। गन्ना मिलों का स्कैम बेच चुकाया गया बकाया मंत्री। 148 फर्स्ट रेफरल यूनिट का पुनर्गठन। और इधर कई खबरें जो हैं बिल्कुल आपके लिए काम की खबरें सामने आई है और पहले दिन काफ़ी रोचक दिखने के मिला नामांकन पंचायत चुनाव को लेकर। और इधर हम आपको बता दें कुछ अन्य खबरें जो आपको जानना जरूरी है। बेटियों का हल्ला बोल, देखिए एक बड़ी खबर निकलकर मुजफ्फरपुर से आ रही है कि बेटियों का हल्ला बोल, मेरी पंचायत मेरा हक मेरी शक्ति, इनसे सीखने की ज़रूरत है। जिले के ग्रामीण क्षेत्रों में बेटियों ने एक सुखद शुरुआत की है। पढ़ाई लिखाई कर रही है किशोरियां सरकारी योजनाओं में गड़बड़ी और लापरवाही के खिलाफ समूह बनाकर हल्ला बोल रही है। ग्रामीण क्षेत्रों में आवाज़ उठाकर बदलाव ला रही है। इन किशोरियों ने अपने समूह को मेरी पंचायत मेरा हक मेरी शक्ति नाम दिया है। तो यह एक अच्छी पहल है और इन बेटियों को चैनल की ओर से सलाम। और पोखर में डूबने से युवक की मौत, सुल्तानगंज की यह खबर है। नीतीश के नेतृत्व में विकास की गंगा, आरसीपीसी का मुजफ्फरपुर में आया बयान। नमामि गंगे परियोजना के लिए जमीन का होगा अधिग्रहण, सहरसा से यह खबर निकल कर आ रही है। और अपने सेहत का ख्याल रखने के लिए कई नुस्खे पर अपन ध्यान दे सकते हैं। अगर खबरों की बातें कर लें, खेल खबरों की बात कर लें तो प्रमोद ने बैडमिंटन में पदक की आस जगाई। फिर मिलते हैं अगले खबर में, फिलहाल दीजिए हमें इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।